जैश्री शनी दे मित्रों न्याय के देवता शनी ग्रह को सबसे कुरूरतम ग्रह माना जाता है जिसको लेकर सबके मन में चिंता होती है कि उसकी राशी पर शनी पर कैसा फरबाव है आपकी कुंडली में शनी की सबाव में है इससे आपके पूरे जीवन की दशाता होती है सुख दुख आदी सभी बात निर्दारित हो जाती है शनी को कष्ट प्रदता के रूप में भी अधिक मना जाता है आईए जानते है कुंडली के सभी बारहां बाव में शनी कैसे परनाम देते हैं तो चलिए वीडियो शुरू करने से पहले मैं निवेदन करूँगा जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं अगर आपने अभी तक किस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जलती से करिए और बगल वाले गंटी के आईकोन को भी दबा दें जिससे मेरी आगे की हर एक वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें अगर आपके वीमन में ऐसा ही कोई परशन है जोती से सबंदित या अधियात्मी कर सनातन सवस्कृती से सबंदित तो इस वीडियो के कमेंट वोक्स में जाकर के कमेंट करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेर करें ताकि ये सब को यह जानकारी मिल पाए तो चलिए शुरू करते हैं अब हम बात करेंगे कुंडली के बारह बाव में विराजमान शनी की जिस वेक्ति की कुंडली में शनी बथम बाव में हो तो वह वेक्ति राजा के सामान जीवन व्यातीत करता है वहीं अशुब बाव में होने पर शनी काफी दुष परनाम भी देता है ऐसे लोग शरीर से रोगी और बुरे कर्म करने वाले हो जाते हैं जिन जातकों के जनमकाल में शनी उचके होते हैं वे बाग्यावादी होते हैं तथा ऐसे लोग राजा के समान, मान परतिष्ठा, वाईवब प्राफत करते हैं और सुख भोगते हैं जिन जातकों के कुंडली के दूसरे बाब में शनी हो तो ऐसे जातक दन के मामले में पाग्य के दनी होते हैं ऐसे लोग कोईला लोहा और दातु का वैपार करते हैं अगर ये वैपार करें तो जदा अशुब माना जाता है और लाब दैक भी होता है मगर अशुब बाव में होने पर शनी जातक कई बार निर्दन कर देते हैं आँखों की बिमारियां कष्ट देते हैं ऐसे जातकों के दो विवाह भी हो सकते हैं ऐसे जातक सरजूट बोलने वाले और दूसरों को मूर्क बनाने वाले होते हैं अगर कुंडली के तीजरे बाव में शनी हो तो जातक बुद्धिमान और उतार होता है और ऐसे जातकों को इस तरीका भी सुख प्रापत होता है लेकिन ऐसे लोग कई बार शारी कुरूप से आलस्य वाले और नीच परवर्ति के हो जाते हैं ऐसे जातकों को संगर्ष पुरनस्तितियों और कठोर परिश्रम के बाद भी मिलने वालिया सवल्ता परिशान करती है अगर किसी जाते के कुंडली के चतुरुत बाव में शनी हो तो ऐसे लोग बचपन से ही रोगी बने रहते हैं इस बाव को सुख का बाव माना जाता है अगर इस बाव में शनी हो तो रह जाते के जीवन से सुख को नश्ट करते हैं ऐसे लोग कई बार अपना मकार नहीं बना पाते और गर की जिम्मेदारियां भी ठीक से नहीं बाब आते जातके कुंडली के पाचवे बाव में शनी होने पर वह दूष्ट प्रकृति वाला हो जाता है ऐसे लोगों में ग्यान और बुद्धी की कमी होती है ये सुख से अपना जीवन नहीं बिता पाते हैं अगर पंचम बाव में शनी हो तो वह आदमी इश्वर में विश्वास नहीं करता और मित्रों से द्रहों करता है तथा पेट से पीड़ा परिशान गूमने वाला आलसी और चत्र होता है जिन जातके कुंडली में चटे बाव में शनी विराजमान होता है वह काम में उची र ऐसे लोग सवबाब के पुश्कुटिल होते है अलाकि इन्हें शत्रू पर जीत पाने में सफलता मिलती है अगर किसी व्यक्ति की कुंडली के सब्तम्बाम में शनी हो तो ऐसे लोगों के पास पैसे की कमी होती है ऐसे लोग खराब वेशबूशा वाले होते हैं ऐसे लोग नीचो और पापी होते हैं जातकों कि कुंडली के इस कई बारुन का तलाक तक करवा देता है ऐसे धायतर सवन्द भी हो सकते हैं आठवे बाम मेशनी होने पर वह जातक कुष्ट लोगी हो सकता है या पिर वह किसी और विमार से पीडित हो सकता है कई बार ऐसे जातक कभी बड़े जोसी दार्शनिक और व्यक्ता भी बन जाते हैं ये लोगी नी शित्र मेदन भी कमाते हैं ऐसे जातक जिनकी कुण्डली के नोवे बाम मेशनी होता है वह कई बार और धर्म के मारक पर चलने वाले नीज संतान गरीब हो जाते हैं नमस्त वक्री शनी जातक की पूरुजों से प्रपद्धन में व्रित्धी करता है उसे दर्म परायन एवं आर्तिक संकट आने पर देर्यावान बनाता है दसवे बाम में शनी होने पर रखती धनी धार्मेक राज्य मंत्रिया उच्पद परासीन होता है ऐसे जातक वकील हो सकते हैं या फिर बड़े नेता बन सकते हैं शनी की प्रकृति के अनरूप इस प्रकार के कुछ जातक वेरिष्ट मुखिया या दंडा दिकारी भी हो सकते हैं जिस जातक के कुंडली में ग्यारवें बाम में शनी हो वह लंबी अयूँ वाला धनी कल पान शील निरोग सभी सुप्रापत करने वाला होता है ऐसे लोग अधिकारियों से अपना काम निकलवाने में माहिर होते हैं जिन जातकों के बाहर वे बाम में शनी हो तो ऐसे जातकों का मन अशांत रहता है उन्हें किसी भी काम में संदुष्टी नहीं मिल पाती है ऐसे जातक कई बार कुटिल मन वाले भी होते हैं तो मित्रों ये तो थी कुंडली के सभी बारह बाव मेशनी कैसे प्रणाम देते हैं सुम्पुरुन जानकारी और अगर आपके विमन में ऐसा ही कोई प्रशन है या आप भी अपनी कुंडली दिखवाना चाहते हैं तो संपरक सुण्तवर आप के सामने हैं हमसे संपरक करें जिसमें आप सिर्फ अपनी जनुमतिति जनुमस्थान वे जनुम्समय बता करके अपने समस्टरों के समदान का उपए करवा सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए मुझसे जुड़े रहें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक, शेर, कॉमेंट करें, वे इस चैनल से जुड़े रहें, आपको आगे भी ऐसे ही अधियात्मिक रहसमे, सनातन दर्म से सुबंदित संस्कृतिक जोती सुबंदित ग्यान मिल और मेरे पीछे के जो लोग हैं कहिदावनात्याम के यात्रा, पद्रिनादाम यात्रा, उजयन महाकाल यात्रा, मनी मेंश का लाश परवद्यात्रा, डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया हैं, उनको जाकर के देख लें, जिसमें आप जानेंगे, कहीं रहस्यों के बारे म वे दर्शन करेंगे वापा बोले नात के हर हर महादे